मा, अब तो छे महीने का हो गया हूँ मा, कुछ मज़ेतार खाने को दो ना अले अले अले, चल, तेरा हाफ हैपी बड़े मनाते हैं, किचडी तुझे खिलाते हैं अरे सभालगी है ध्यान से सुनना, आखे कान खोल के सुनना, को पोशन से न जूझे मुनना छे महीने के शिशु को दूद के साथ-साथ पोश्टिक खाना भी चाहिए जैसे गाड़ी दाल के साथ चावल, हरी सबजियां, खिचडी, पीले और नारंगी, फल और सबजियां, दही, घी और तेल शुरू में तीन से चार चम्मच खिलाएं, धीरे धीरे मात्रा बढ़ाएं, एक कटोरी दिन में दो बार खिलाएं साथ से आठ महीने के बच्चे को दो कटोरी, नौ से ग्यारा महीने के बच्चे को तीन कटोरी और बारा से चौबिस महीने के बच्चे को चार से पांच कटोरी खिलाएं रोते हैं, उगलते हैं, नचाते हैं, दोडाते हैं, खाना देखकर इमू बनाते हैं, आप ही बताएं, फिर क्या करें? अरे बच्चे की भूग के इशारे समझो, खेल कूच से बहला फुसला के खाना खिलाओ, घर के सदस्य की मदद से बच्चे को बहला के खिलाओ, पहले दूद पिलाओ, फिर खाना खिलाओ और जब बच्चा बीमार पढ़ जाए, खाना ना खाए, तब उन्हें ज्यादा से ज्यादा मात्रा में मा का दूद पिलाएं, और जब बच्चा ठीक हो जाए, तो उसे एक कटोरी खाना ज्यादा खिलाएं, ताकि बच्चा फिर से हटा कटा तंदृस्त हो जाए, तब ही तो सबालगी है ध्यान से सुनना आखे कान खोल के सुनना प्रपोशन से ना जूजे मुन्ना सबालगी है ध्यान से सुनना सबालगी है सबालगी है